हेलो डियर इस्ट्रेंट्स बहुत बहुत स्वागता अब स्विका बच्चो यह क्लास 6 का सोसल साइंस बुक है सिविक्स है और चप्टर 1 है सिविक्स का तो इस चप्टर का मैं आप लोग को स्वाट क्वेश्चन अंसर दे चुका हूं और इस चप्टर में जो कुछ भी दिय हा है इस इंडिया ए डिवर्स कंट्री तो यहां पे आम लोग देखते है इसका यंशर क्या दिया हा है यह है क्वेश्चन नमर वन का अंसर इंडिया इस अ कंट्री विद ए रिच हरिटेज ओ दिवर्सिटी पिपल रिए बलॉंग तो वरिए रिलिजियस इस पीडिए इस क्लोज इट डिफ्रेंट फूड आइटम्स अल दिवर्स कंट्री हाविवर डिस्पाइट ओल दिस वी ओल आर वन तो यहां पे इसका हिंदी वर्सन में भी आंसर दिया वा है भारत एक विविद्धा पुर्ण देश है और यही इसका विरासत है यहां लोग विविन धर्मो के मानने वाले हैं अलग-अलग भासा बोलते हैं अलग-अलग कपड़े पहनते हैं अलग-अलग भोजन खाते हैं यह सभी बातें यह साबित करते हैं कि भारत एक विविद्धाओं से भरा देश है हाला कि इन सब के बावजूद हम सब एक हैं next question क्या है next question है do you think the term unity in diversity is an appropriate term to describe India क्या आप ऐसा समझते हैं कि अनेकता में एकता इस तरह के सब्ध भारत को दरसाने के लिए ये बिल्कुल सही है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा यह है question number two का आंसर yes I believe unity in diversity is an appropriate term to describe India India is a large country and people of different part follow different faiths, speak various languages where and eat differently this shows that India is a diversity spread across its people we are one as an Indian we are no more in Gujarati or a Bengali we celebrate the national festivals with equal jail we sing the national anthem with the same passion this shows our unity हिंदे बर्षन में भी इसका अंसर यहां पे दिया वा है हाँ मैं यह मानता हूं कि एनिक्ता में एक्ता भारत का वर्नन करने के लिए एक युप्यूक्त सब्द है भारत एक बड़ा देस है और अलग-अलग हिस्सों के लोग अलग-अलग धर्मों को मानते हैं विभिन भासाएं बोलते हैं, अलग-अलग वस्तर पहनते हैं और अलग-अलग भोजन खाते हैं इस से पता चलता है कि भारत अपने लोगों में विविध्ता फेलाए हुए है हम सब भारतिय के रूप में एक हैं हम गुजरातिय बंगाली नहीं है हम लोग राश्टिय तेवहारों को समान उत्साह के साथ मनाते हैं उसी जुनून के साथ राश्ट गान गाते हैं यह हमारी एक्ता को दरसाता है Next question क्या है देखते हैं Question number 3 Make a brief mention of the factors that promote unity in India भारती एक्ता को दिखाने वाले कितने कारक हैं इसके बारे में briefly mention करने के लिए कह रहा है यहां पे तो देखते हैं इसका answer क्या है यह है question number 3 का answer The factors that promote unity in India Geographical unity India in spite of its physical, climate and regional differences is largely a single geographical unit India has a continuous history Our history is not the history of small kingdoms but the history of whole country It has political unity Many rulers like Ahsoka, Samudra Gupta and the Mughals ruled over most of Northern India इसका Hindi version answer यहां पे है भारत में एक्ता को बढ़ावा देने वाले कारक भागुलिक एक्ता भारत अपनी भातिक, जलवायू और छेत्रिये भिन्ताओं के बावजुद काफी हद तक एक भागुलिक इकाई बनाए हुए है भारत का एक अखंड इतिहास है हमारे देश का इतिहास छोटी-छोटी रियास्तों का इतिहास नहोकर संपुन भारत का इतिहास है इसमें राजनितिक एक्ता बना हुआ है असोक, समुद्रुगुप्त और मुगलो जैसे कई सासकों ने अधिकाँ शुत्री भारत पर सासन किया नेक्स्ट केशन देखते हैं क्वेशन नम्बर फोर यहाँ पर है क्वेशन नम्बर फोर और उसमें क्या बतला रहा है इस तरह का क्वेशन short question में भी दिया हुआ है, इसका answer भी उसी तरह से है यह है question number 4 का answer Our national flag has three colors The saffron at the top stands for bravery and sacrifice White in the middle stands for truth and peace at the bottom Green color stands for prosperity of our country हमारे राष्टिय धवज में तीन रंग है सबसे उपर, केसरिया साहस और बलिदान का परतिक है बीच में सफेद, सच्चाई और सान्ति का परतिक है सबसे नीचे हरा रंग, हमारे देश की समिर्धी का परतिक है Next question क्या है Question number 5, यहां पे दिया हुआ है Make a brief mention of the Three men economic activities people of India are engaged in यहां पे भारत के लोग कौन तीन economical activities में इंगेज रहते हैं, उसके बारे में briefly लिखने के लिए का गया है तो यहां पे देखते हैं, क्या answer इसका Question number 5 का answer यहां पे है, यहां पे points में दिया हुआ है 1, 2, 3 करके दिया हुआ है फस्ट में primary activities आता है Most people in rural areas engaged in agriculture and related activities such as dairy products, fishing and forestry Secondary activities Many people in urban areas are engaged in production of manufactured goods from primary products Treachery activities Some people engaged in treachery activities do not produce any tangible goods They provide transport, communication or banking facilities, ETC यहां पे है इसका हिंदी वर्षन आंसर प्रात्मिक गतिविदिया ग्रामीन छेत्रों में अधिकांस लोग किर्सी और इससे समंदित गतिविदियों जैसे डेरी उत्पाद, मचली पगड़ना और वानिकी में लगे हुए हैं मादमिक गतिविदिया सहरी छेत्रों में बहुत से लोग प्रात्मिक उत्पादों से निर्मित वस्तूों के उत्पादन में लगे हुए हैं तिर्तियक गतिविदिया तिर्तियक गतिविदियों में लगे कुछ लोग किसी भी मूर्थ वस्तु का उत्पादन नहीं करते हैं वे परिवहन, संचार या बैंकिंग सुविधाएं आधी परदान करते हैं और इसके आगे सौट क्वेश्चन है भरने के लिए यहां पे दिया हुआ है यहां पे 7 नंबर में Who am I? मैं कौन हूँ? तो यहां पे इसको भरने के बाद और कॉस्चन ने दिया हुआ है तो यहां पे हम लोग कंप्रिट कर लेते हैं I am the long woolen cloth worn by कस्मीरीज कस्मीरीओं के द्वारा लंबा सा उलेन कपड़ा पहनने वाला उसका नाम क्या होता है तो इसको फिरंस बोलते हैं फिरंस आपको मैं स्कीरिन पे इसका अंसर दे दे रहा हूँ I am called the harvest festival of awesome तो इसका हो जाएगा बी हूँ तो यह नाम है यहां पे हिंदी इंग्लिस सेम ही आएगा I have written the national anthem of India कि मैंने भारत के national anthem को लिखा है तो हमारे देश के national anthem को किस ने लिखा है तो हम लोग सभी जानते हैं रमिंदर नाथ टैगोर इसका आंसर वही हो जाएगा ब्राउट क्रिष्टिनिटी इन केरला केरला में सबसे पहले क्रिष्टिनिटी इसाई धरम को किस ने लाया था तो S.T. Thomas chapter में दिया हुआ है आप उसको डेटेल न पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा इसके अलावा वीडियो में मैंने बतलाया है आप उसको अगर देखते हैं तो उसको वहाँ भी पता चल जाएगा I am called the sugar bowl of India इसे भारत का sugar bowl of India मतलब यहाँ पर चीनी सबसे ज़्यादा उगता है भारत में तो यह है उत्तर परदेश उत्तर परदेश में सबसे ज़्यादा चीनी उगता है इसका अंसर यही हो जाएगा तो यहाँ पर यह chapter पुरी तरह समाप्त हो गया है इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहे हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके रखे और इसके next chapter को पढ़ने के लिए हम लोग next वीडियो में चलेंगे